कहते हैं कि उस नायर में आतमा रहती है बंदोग ही चले बाबो इस दैसे ने आपने बाद सबेद करवाए हैं कि कहते हैं कि इसके नीचे रात पर अगर कोई आ जाए तो उसे महीने तक नीद नहीं आती तो दोस्तों स्वागत है आपका फिर्स्ति हमारे एक नए व्लोग में तो आज हम कहां दा रहे हैं आज हम आ रहे हैं तो स्लेंडर लेने के लिए हमें बहुत ही एक्सप्लोर करना लोगों के घर भी आ जाता है चलना लेकिन हम तीस रुपए बचाने के लिए बहुत दूर जाने वाले हैं कि यहां पर एक एक रुपा का इसकीमती होता है कि तीस रुपा बजाने के लिए अब देखिया हम कितने दूर जा है क्योंकि सब सीड़ी के नाम पर सरकार ने देना है एक दो रुपयार हम तीस रुप एक्स्टर की फुक के तो आपको मिलते हैं रास्ते में रास्ते अभी दिखाएंगे ध्यान से बने रहे हैं चले ड्राइवर्स आप लेट को देख सकते हैं गली का कंस्ट्रक्शन वर्क शुरू हो गया तो फाइनली हमारे जनम के बाद यह गदी बनने वाली है तो गाइज यार रास्ता ब्लोग है उपर से हम इस आलात में जा रहे हैं इतनी ठंड में गाइज हम देखते हैं कुछ ना कुछ करके स्कूटी पर निकल जाता है ना आजकर चल रहा हूं गाइज रास्ता ही ब्लोग कर रखा इन्होंने आगे से बल भूप नहीं गूंग जाना पड़ेगा यह रास्ता बहुत खतरनाक है अब हमें गूम के जाना पड़ेगा कैसी सड़क बना रखिये मुशकेवचा तो यह पकी सड़क बनाते हैं इंजीनियरिंग वर्क तो हमारे करणाल का इंडिया का इतना खतरनाक है कि क्या ही बताएं तो देखे गाइस कितना एक्स्प्लोर करना पड़ता है हमें एक सलेंडर के लिए गाइस एक डंपर अठा उधर से दूसरा डंपर आ रहा है और यह डंपर तो कभी भी पिछे पड़ जाता है गाइस यह तो हमें ही घूर रहा है कहने काई देखे गाइस कैचूदर अधेकर नाय तो रास्ते हितने हैं कि लोग कहते दिल्ली बड़ी देखें कर्नाल कितना पड़ा दिलेlek है अधे आपको बगार कुछ देखे यह आप शgeon के निर्मान करने वाले करम यह करो रह रहे हैं हमाड़ी सड़के सड़के बनाने के लिए ठंड में कैसे सरवायू करते हैं एक लाइक इन के लिए तो हम थोड़ी आ गया चुकी है यह बड़ा इलाका शुरू हो गया बड़े लोगों के लिए इन्होंने सड़क अच्छी बनाई है सिक्योटी गाड दे रखाईन के लिए दरवाजे बनाए ग क्या प्राइजा सेलेंडर का और फिर आपको पताएंगे देखें गाइज पैसे तो लाएं बाई बीना पैसो क्या जी पर थोड़ी कर रहो पहले हम यहां पे खेल देते हैं यहां पूरा ग्राउंड था अब इन कमवक्तों ने अपने मकान बना दी हैं यहां पे जगा तो बहुत बढ़ी है गाईसे यहां पर हम पकड़ाई चुबं जुपाई ऐसी तैसी बहुत करवाई वच्पन में तो बता दे गाईस को हम यहां पे खेला करते थे शेर और आंती वाला हमारा एक दोस्ता वो शेर बनता था कोई हटी बनता था कोई हांती बनता था आज कल के बच्चे तो बस वीडियो गेम में रहते हैं जादा जादा यह नहीं कहारा हूं कि सारे बच्ची रहते वीडियो गेम में बच्पने लड़का बताने लगो ना आप इतना मोटिवेट हो जाओगे फिर भी काओगे बंदे पैसा तरवा पेर भी नहीं देखे लिए और यह कम से कम दस साल तो हो गया होगा इसको बंदे बंदे तीन चर वाल को स्कैम में फस चुकिया यह तूटती है फिर बन जाती है फिर काम सुरू कर देखती है पैसे कि माया है अब हम यहां से विलेज रावर के लिए प्रस्थान करेंगे रावर में एक गाईज उ अत्मा रहती है बंदों घी जलेगा वो अचा कुछी निया गया है थोड़ा कहते है गाओं एरिया इसे बाटाई बढ़ाई बढ़ाई बजे तो गड़के इना एक्रेसिव हो जाए तो पाता नहीं बट्थ रास्ते में आप रात को जाओगे तो बही आत्मा जरूरों इसलिए यह सितामाई कुटिया है यहाँ पर शीतारां की कुटिया देखे गाई बहुत फेमस है यह गाई गाई पर फार्मिंग एरिया फ्रू हो गया है जो हमारे वीले जीद है आपे गेती वाड़ी बहुत हो गए कि देखे देखे दिखाएंगे आपको कहा तरह में जाना सलेंडर कोहां से बिलता है फुद गरता दूरी बीडिया में कितनी दूर से विसलाई कर लाना पूंद आप खुद कहेंगे अभी तना व्येव कूफ लोग हैं 50 रुप का तेल खर्च रहें 30 रुप बचाने के लिए पीज ही तो लगने हां आरे पिर दस रुपे बच रहे हैं कहां से लाएं इसका पॉर इंट धिर से बच रहे हैं और पेर भी बेल अगर रहा आँ अए गया है अधार टोप करता हैं अब बचानी पीर पीर आपर इस तो हुद पारी पारी क्या ही काएं पक्की सड़क बनाई हैं यह कच्ची सड़क बनाई है क्या है काई इस आप पमेंटर मताएं क्या बबास शड़क के नाम पे हगती हो भे शड़क बनाने में यह पूरे कितने दस सार लगे से तब ही तो इतना पक्का काम हो रहा है यार है ऐसी धोड़ीना अब यह बहुत दूर जाना है तो बने रहे हैं व्लोग में तो गाइस खेट में बंदे अपना मूली औगारा उखाड़ रहे हैं और इसी के साथ हम पुंचने वाले हैं करनाल के बहुत ही फेमस रावर की नहर पर यह नहर बहुत लंबी है यमना नदी से मिलती है हमारे करनाल में एक काउं है वहां पर एक नहर बहुत लंबी है इसे चार काउं है एक मुझे थड़ा गल्ट हो गया मुझे लग रहा है गाइस कि यहां पर कंस्ट्रक्शन चलता है नहर के बास अभी मुझे लग रहा है मुझे लग रहा है मुझे पाड रहे है मुझे मत देख नहर तो सुखी हुई है फिलाल भी देखिया कि यह देखिये गाइस अभी तो नहर को देखके ऐसा लगता है कि इसमें तो बंदा भी तैर ले अजब इसमें पानी आता है अगर आप हमारा साथ दें अच्छे व्यूज आए आप हमारी वीडियो को शेयर करें तो हमें भी थोड़ा होसला मिलेगा हम आपको और भी ज्यादा अज फ्लोज करवाएंगे करनाल नहों का खेत आ चुका है तो मीम्स में इन गंड़ने के खेतों को थोड़ा भूरे दरीक लिखा जाए रहा है यहां पर कितना खतरनाक है खतरनाक क्या उसके अंदर शेयर बैठता है शेयर नहीं यहां पर अजगर मिला था तो यह बटो बाग चुका है रावर का लेकिन यहां पर बस रेड़नी रुपती है और यह हमारा सबसे महंगा विकल जा रहा है जो ओटो पाइलेट मोड पे भी आ सकता है मैंवल मोड पे चल सकता है जैसे मर्जी आप चाहें करनाल के डॉक्टर साब मुनोज मित्तब बहुता इसे खाते भी हैं आप तो असका सब्सक्राइब बता वह जो जो आज एक और बहुत बड़ी कुशकपरी है मतलब है रोक को जो हमारा स्पैशल करने वाला वोची जम घर चल लिए चल लुए आप पंग कर देखते हुए आप कोई अच्छा लगता है और जो बहुत वाइरल हो और आपने मतलब हस्ते ज्यादा इतना सुन लिया हो कि अगर किसी की एक करोड इंकम उस पर तीस लाख रुपे सरकार लेती है ऐसा मैंने सुना अरो स्कूलों पर भी नहीं लगाती लगाती तो लगाती का यार जरकार वैसा और यह गाउं का इंचोड अलाग यह देखिए आपने होरर मुवीज में जरूर देखा होगा यह हमारा बहुत ही पुराना एड़ पंप सनी देवल ने जो पाकिस्तान में उखाड़ा गया है और यह इसी के साथ हमारा विलेज का डंप यार्ड फूरू होचता है यह दो इतर खेत है उदर दम पियाड कर रहे है तो फ्रेस्तों की जो शक्ति है जो जाओ सखी वह थाड़ ज्यान देने के तो गोशिट कर रहा है काईज यह वाक्किया आप समझ यह दो जो एक वह दो जो अए इस ने बहुत लिगे ना काईज उने एसकाउट था बेले तो इसका बहुत तुछ पता है इसके बारे में और यह हमारा और मूवी का ट्री देखे आ गया है हमारा कहते हैं कि इसके नीचे रात को अगर कोई आ जाए तो उसे महीने तक नीद नहीं आती साल पर बिमार रहता है तस्त लग जाते हैं ओमांइग गोडितना यह पक्की सड़ा कहें या कच्छी सड़ा कहें मैं किया ही बोह अ वह इसको मेरी बाशें मेरी आसमें सुथरा सा सिलेंडर लियो ये ले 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 यार यार ये ठीक है यह ले लेकर आचुके है देखिए हमारे ड्राइवर साफ को कंटीनुड्राइवर साफ चलिए चलो चलो स्लेंडर 20 रुपे सफ्ता हो गया है क्या अरे कहा हुआ है तो गाइस आज हमने 30 रुपे का स्कैम किया है तो आप बताईये क्या आपने कभी ऐसा स्कैम किया है आप पी ऐसे ऐसे स्कैम करते हैं मजा बहुत आफ्टा ना आफ कर दो अगरत अ हम तो इतनो श्कैम गर की घुछ रहा है तो आफ तीस रुपे काही फूल है पंदरागा बरगर आता है चलो दो बंदेंड अब दो बरगर पाड़ेंगे के अकृनाल में तो पंदरागा मिलता है बाग्गी बड़े लोगों क्या पंदरागा बरगर कहा तो एरिया तो आपने देखी लिया है तो हम आप से मिलेंगे घर जाके अब तो इसी कराद व्लोग में बने रहे हैं गाइज अभी हमने आके अक्टिवा खड़ी करी है और हमारा वाई अपना जोर दिखाएगा उठावाई से लंडर लाइट वेट है ना तो यह हमने स्पेशल ओफी स्लेंड रखने के लिए बनाया पैसा बहुत है हमारे पास यह जब स्लेंडर ठक जाता है तो यहां आके सो लेता है कैसा लगा आपको इतना हलगा से अपनी जिंदी के भी इठाया है तो तो बने रहे हैं व्लोग में हम आपको कुछ बताने वाले हैं यह इसकी उत्पात जनक खरकते तो गाइस जैसा कि आपको पता यह बोडी बीडर हमारा घर पर वर्काउट करता है व्लाल है मुझे टाइम नहीं मिल रहा है मैंने इसको ट्रेणिंग दै दिया यह कर रहे था अपने घर बनाया है और एक हांत और भी आपने घर बढ़ा कहीं और एक तो यह हमने पहले सिंगल डंबल बनाया फिसको काट के आपने कई वीडियो में अगर देखा हूँ हमारे दूसरे चैनल पर उसका मुख धंड भी बना लिया और अब दे दुबारा से डंबल बन चुका है इसके बार एक और चीज़ दिखाते हैं अजर आजाओ यह हमने बना रखता ह लिए शायद जिम जाते होंने पता होगा लैट पूल डाउन की मशीन होती है जिम में ट्राइसब भी हो जाता है इससे इस तरह हम वेट लगाते हैं नट्स के द्वारा आपको कभी दूसरी वीडियो में दिखाएंगे और यह हमारा पुलप बार हमने खुद ही एक हमबा से यह थोड़ी हर्याली और उसके बाद हमारा बहुत सारा जिम का वेट जिसमें हमारे यह है ट्वेल ट्वेल केजी यह डंबल्स देखेगा इस मेरी ट्रेनिंग में बिल रही नहीं से खसी हो जुगा है उसके बाद है हमारे बार्बल हमारे दो डंबल हो रहा है 55 kg है जो हमारे शॉल्डर में और डेडल्स में काम आ जाते हैं बाकी कुछ लॉय की प्लेट्स हैं और एक दिन आपको सार दिखाएं की बैंच पर एक सारी एक सारी होते हैं सारी टोटल इस उत्री भी जिम में करी जाती है सिरफ इनी चीज़ों से और अगर इसके ऊपर एक बीपली वीडियो चाहिए तो बताना फिट्नेस चैनल पर डाव जाए तो गाइस यह जो हमारा भाई है जैसा कि हम लोग अभी हमारी स्टडी चल रही है बीबी कर रहे हैं हम लोग तो इस भाई ने जोब के लिए अपलाई कर रखा था तो आज इ आज इसको कुछ परक नहीं बढ़ता दुनिया बर के काम करके छोड़ दिया हमने फिर भी पैसा नहीं हम पे तो आज जाएगा जैसे भी तरह बज़ेगी टाइमिंगे चार बजे की टायमिंगे चार से रात के अगले दिन के एकवजे तक तो यह दिखाएगा माँ पे क्या गभी विडिए me लाइब हुगा तो अगले वलोग के लिए वलोग και मcation बने रहें अगले वलोग में सब्वे की वीडियो आएगी आज थोड़ा साबको बता देंगे बही कहांँ पर कैसे जोब बता देना यह तो मुझे भी नहीं बता अभी जा के पता चलेगा जा की पता चलेगा वह तो है और के थाइंक यूट